विवीद इंड़स्ट्रीज ए टेक्स्टाइल ओए, विविंग ओए, डाइंग ओए, प्रिंटिंग ओए, गुरू हुद्योगों छे, इरा हुद्योग छे, जरी हुद्योग छे, खणा बजा मेत्रों ना सूचनों अने प्रश्णों अमारी पासे प्राप्त थी आज, आमा थी, दरेक क्षेत्र ना एक-एक मुद्दाने टज करवानों अमारों प्रयास चेके ना थी आपनों अवाज, शूरत नी अंदर थी, सवाल पूछवानी परंपरा जे शरू थाई, ए आउतिक आले समगर भारत ना वेपारियों नों अवाज बने, आपनों सवाल, कॉंग्रेस पक्स, ए प्रश्णनी साथे निताका जोडशे तुमने लागे, क्या आउता दिवसों मा, ए समाधान मा परिवर्ती थशे, आने वितेला, त्रण महिना नी इंदर आप जोओ छो, क्या देश नुँ भविश्य सन्मानी राहूल गांधी जीये ज्यारे, विविद्ध क्षित्र ना लोकों ने मलवानी, समझवानी, एमने पीडा आपता प्रश्णों, एने वाचा आपपानों, कॉंग्रेस पक्ष ना प्लेटफों थी निष्ठा पुर्वक प्रयास केरो, अन एटले, आज, आजनु आ कालो दिवस, के जने समगर भारत ना तबक्ता अर्थ तंत्र ने, रातना बार वागे, बंद करी दिदू, आ देशनु तबक्तु अर्थ तंत्र, एन नोड बंदी थी, जाने रदय बंद पड़ी जाई, इरिते वेपार, उद्योग, धन्दा, अन इना थी, उभी थेली समश्या होए, आज विद्यार्थिवों होए, युवानों होए, मारी मातावों बेहनों होए, नाना दुकान दारों होए, आखी साइकल थंभी गई छेन, इना कारणे, आज समगर गुजरात नी अंदर, आपड़ी सव नी पिडावोंने, वाचा आपवानू काम, एक कोंग्रिस फक्ष्णू आप्रेयास चे, मारा ओलिंटियर भायोंने पण विनंती करीश, जे आप सव ना प्रश्णू आएवात आयमाथी, अहिया उपस्थित मित्रों आजर वोईतो, एमनी हाजरी आ ओलमा क्या छे, जरा मारू ध्यान आकरशित करशे, राहूल जी साथे जे आपड़ा प्रश्णू चर्चवानाज, तो नाम बोलिष त्यारे, अमारा स्वयम सेवक साथियो, माई केमना सुधी पोचाड़े आप खुला मने, नोट बंदियने जिये श्टी थी, आपना उध्योग ने, सू थकलिफ पड़ी, आप जे प्रश्णू लईन आएवाज, आप चर्जो, राहूल जी आपने सांभळवा, आपने समझवा माटे आएवाज छे, आपने मलेली तक, एक कॉंग्रेस पक्ष ने समझावा मा, आज नी आप परामर्श्णू मन्च सफळ थशे, तो मने संपूर्ण विश्वास छे, कि मारून तमारू गुजरात फरी पाचू आजाद थशे. विवर एसोशेशन ना प्रतिनिदी माननी विश्णू भाई पटेल साइब यहां, उपस्थित होई तो माननी विश्णू भाई साइब, विश्णू भाई पटेल, विश्णू भाई, उबाचे बने, थैंक्यू, माननी टेक्स्टाइल मा, निटिंग बिदने साथे जुड़ायला, माननी शशिकांद भाई मश्रू वाला, पधरो आपनो स्वागत चे, डाइमंड इंडिस्ट्री साथे जुड़ायला, माननी परेश भाई बाबरिया, या उपस्थित होई तो, माननी परेश भाई बाबरिया, परेश भाई बाबरिया, माननी परेश भाई बाबरिया, आ सबाखन मा उपस्थित होई तो, मेरबानी करी नेमनी हाजरी, क्या बेठा चे, माननी रोहिद भाई मेहता, दक्षिन गुजरात चेंबर ओप कोमर्ष ना पूर्व प्रमूग, स्वागच्छे साइब आपनू, माननी राजेश भाई निगानिया, पेकेजिंग इंडिर्ट्री साथे, जोड़ायला, माननी राजेश भाई निगानिया, राजेश भाई, स्वागच्छे साइब आपनू, रत्नकलाकार विकास संगना, प्रतिनी दी सनमाननी, जैशुक भाई गजेरा जोई या उपस्थित वोई तो, जैशुक भाई गजेरा, स्वागच्छे साइब आपनू, स्टेट विवर्स एसोशेशन नाप चेर्मेन माननी शलीम बाई सेख, या उपस्थित वोई तो, अधारो साइब, स्वागच्छे आपनू, बी एस अग्रवाल साइब, एक्स प्रेसिडेंट गुजरात चेंबरोप कुमर सापडिवचे उपस्थित छे, आपनू पन रदैपुर्वक स्वागत करू छू, आप बधाई प्रतिनी दियो, आप जे विवसाई उधियोगनी साथे जोडायला छो, मारी सनमानी सभाखन ने विननती छे, आपड़ा सवालों और सवाल, समस्या, इनी सामें कॉंग्रिस प्रक्ष्णू विजन, कोई व्यक्ति क्यारे पूर्ण होतो न थी, हमेशा केता आवियज के तमें जे यूनीट, जे क्षेत्र नी अंदर छो, तियां सफल छो, आप सफल यूनीट ना सार्थी अमने बनावो, तो आमें एज क्षेत्र नी अंदर नुक्सान करिये, अटले, बधाज क्षेत्र माती उभाथनारा प्रश्णू, ए प्रश्णू, आपड़ू दर्द जे छे, इस पश्ट थाई, इस दर्द उभू थवा माटे ना कारणों स्पश्ट थाई, अने शक्य वोई, तो टूकमा काले कॉंग्रेस पक्षनी सरकार आप सवना आशिरवाद थी आवे, तो आपड़ी अपेक्षा सूँ छे, आज जो टूकमा स्पश्ट थाई, तो मने लागे छे के आपड़ी चर्चा, इनी फल्स रूती, आउती कालना गुजरात नी अंदर, आपड़ी सो समस्याओना समाधान रूपे, अमें कॉंग्रेस पक्षनी विचारधारना प्लेटफोर्म उपर, आपनी समस्याओ, एह हमारी निती नो पड़ घोबने, अन माटे आप सवने आखुला मन्च उपर आमंत्रित करूंछू, प्राहुल जी थोडी जवारमा प्रती ship they go विप enforelt, आप में आप में मिल में अनली यारमा आप ठट्टों प्राफू, यज तो आपने, अनली है, आप भाहुला समाग्व dif definesि तो outर में के तो, आप झाए क्र आम्रेस नो हमें तो, आप छोगि एह, आप ओनी गज प्यव्irensे, उतकर वांप़ सम्यारी ऑ्रा झाल झाल माप कर जो समगर विश्वनी अंदर इरानी चमक ने उजालवानू काम करना रो उध्योग एनू आंतर राष्ट्री हव जो केवाई तो मारी भूलन थती वह एने सुरत ने मानू छू अने ए डाइमन इड्रेश्ट्रीजना प्रतिनी दी तरीके माननी प्रवीन भाई नाना वटी साइब आपनी वच्चे उपस्ती छे आ चर्चा नामन्चु परेमनू हार दीक स्वागत करू छू आपनो अपरामर्ष कारिक्रम एनो पायो आठमी नवेंबर नो ये गोजारो दिवस सांजे आठ वागे आदेशना अर्थ तंत्रने थबक्तू राखनारी पांसो ने हजारनी नोटो इरात्रे बार वागे बंद थाई पचास दिवस विवर्स एशोशेशन ना प्रमुक माननी मयूरुपाई गोदवाला पण आपणी वच्चे उपस्थी चे अमनू आ मंच उप्रहार्दीक स्वागत करू छू आ प्रश्णोंनी पसंदगी विविद्ध क्षित्रना मुद्दावोने टच करवानू अमारो प्रयास चे चर्चानों मंच खुलो जे आ पछी पन कोई मित्रोंना मनमा प्रश्णों मुझजवता आशे तो एना माटे आ चर्चानों मंच ए सवनी माटे खुलों मंच छे पेला दरेक विशैने आणके आज सवार्थीज सनमानी राहूल गांधीजी अलग अलग उद्योग व्यापार विवसाई एना उपर असरो ए दूख दर्दने समझवा माटे सारो दिवस एमने पसार के जोड़ ग्राउंड जिरो उपर जै अने जे समस्याव सामे आवी छे इमने सांभली पन छे समझी पन छे अने एज वातने कदाज आपणे आगल लई जेशू तो मने लागे कि आपणों आवाज आवतिकाल ना गुजरात नो आवाज जेशे आपणों आवाज आवतिकाल ना भारत नो आवाज जेशे बधाज मित्रो कारिक्रमनी अंदर खुला मने वताना प्रश्णों रजू करेना माटे थोडिज वारमा रहूल जी आवे अटले आपसवने आमंत्रन आपणों छु मुख्य जे प्रश्णों आपसवनी रजवात मलीती दरेक क्षेत्रना मुदाओने आवरता प्रश्णों आखा क्षेत्रना मुदाओना प्रतिनी दितरीके आपसवने चिन्हित के रहाज आपची कोई पन मित्रोना प्रश्णों अशे तो ये प्रश्णों मन्चु पर आव करियर शे करिया ठाहिए को जाहिए को जादाँ पको पिल्दरेशोष शेशना प्रमुक्स मान्नी जैशुक भाई, जस्मत भाई, प्रमुक्स मान्नी जैशुक भाई, प्रमुक्स भाई पन् आपरामर्षं ना मन्चू पर आपडिवस्चे उपस्तित चे अमनू कारिक्नम्मा आपडा सववती रदैक पुरुवक्स भागत करूचू अजू मने लागेज के आवे पहुंचे पेला कोई क्षित्र कोई संगठन कदाज चुकाई ग्यूवई तो कुप्या आखाई सन्मानी सभाखन ने विननती छे के अमारू ध्यान आकरशीट करे टेक्स्टाइल बिटनेश, विवर्स असोशेशन, निटिंग बिटनेश, डाइमन इंडेस्ट्रीज, चेंबर ओप कोमर्स, पेकेजिंग इंडेस्ट्रीज, रत्नकलाकार, विकास, संग, विवर्स असोशेशन, बिल्डर असोशेशन, आप सव निरजवातो अमारा गुजरात पदेश कुंग्रेस समीती ना माननी समन्वयोको मार्फत अमारा सुधित पोंची छे अन ए पई कि दरेक ख्षेत्रना प्रश्णों ने आप परामर्ष्णा मंच उपर्थी वाद करवानों अउशर मले ना माटे थेईने अमें प्रायोरीटी नके करी ख्षेत्रने छूटतू जणातू होई तो कुपिया आमारू ध्यान आकरशित करे आ चर्चाना मंच ने आपने आगल धपाऊशू दनिवाद दनिवाद पराती कोंग्रेस समितिना सनमाननी सचिव माराष्टना माननी धारासब्याने दक्षिन गुजरात ना प्रभारी माननी हर्श्वर्दन सक्पाल जी पनापडिवचे उपस्थीच्छे ए दक्षिन गुजरात ना अमारा प्रभारी छे माननी अर्श्वर्दन सक्पाल जी ने विननती करू क्या आवे अने दक्षिन गुजरात ना येमना अनुभवो येमने दक्षिन गुजरात ने समझवानों प्रयास केरो चे विविद क्षित्र आदिवासी पटो पण जे खेडूत समाज पण छे अने समगर भारतने दिशा आपनारू आपड़ू आ सुरत आपणा विस्तारना प्रभारी माननी हर्श्वर्दन सक्पाल जी आपणने सव ने येमना अनुभवा मन्चु परती शेर कर शे परिश भाई सभी मेरे राजनितिक सातियों और यहाँ पर मौझूद अर्थ शास्त्र से विवसाय से गुड़ेवे सभी सातियों क्रिकेट में मैच शाम में खतम होने वाली है और दूसरे दिन का समय का इंतजार है तो ऐसे समय को जो बैट्समन को भेजा गाता है उसको नाइट वाच्मन कहते हैं तो मैं आपके सब के बीच में मुझे माइक जरूर पकड़ाया है मगर मेरा रोल मुझे पता है कि मैं नाइट वाच्मन कि मेरे बारे में कोई गलब फिरिम मत रखिया है आपसे सुरत का जो रिष्टा है सो तो सुरत है गुजरात का है साउध गुजरात का मगर सुरत पर किसी भी भोगलिक सिति का आदमी अपना हक दिखा सकता है इतना दातुर्त्व मतुर्त्व इस भूमी को है यह कहने के का दिल जितने वाली बात नहीं तो यह सवबाग के बहुत कम शेहरों को प्राप्त होता है मैं महाराश से हूँ बंबई महाराश में रहे या गुजरात में रहे यह समय में थोड़ा जगडा भी चला था मगर बंबई में कोई आदमी राजनिती करना चाहता है तो भाशा के माध्य में से राजनिती कर पाता है मगर सुरण ऐसा शेहर है कि यहाँ पर जाती से या भाशा से या बुलत्व को लेकर राजनिती नहीं हो सकती यह आपकी जो भारत के सवीरान को मानने वाली जो आपका रुदह है जो मन है आपका मस्तिश्क है उसको मैं यहाँ पर नदी में खोरे में आता है और मेरे घर के पिछवारे का जो आंगने उसका पानी गोदावरी से जाकर हिंद माहसाकर में जाता है इसलिए एक ऐसे जगा रहने का सोबा के घर मेरा बना है और हमारे यहाँ से निकली हुई तापी आप तक जब पोच्चती है तो भारतिये अर्थेशास्त्र की जो बात है आज रहुल जी आप सब के बीच में यहाँ जो पधार है आज आट अक्टोबर है नोडबंदी को एक साल हुआ है चुनाव भी डिकलियर हो चुके है साउथ गुजराथ का नौ तारिक को पोलिंग भी होने वाला है और यह सब कश्मकश्मे गर्मा गर्मी में रहुल जी आपके सूरत में आप सब लोगों से मिलने के लिए जब आए है तो हो सकता है कि उनकी मुलाखात का राजनितिक कोई मतलब और राजनितिक गहरा मतलब निकाला जा सकता है और राजनितिवाले करने वाले जो लोग है यह कही एक पुरा एक समस् के लिए और उसको रिस्पॉंड करने के लिए एक दिन भर यान से कपड़ा कप्रेक से कपड़ी का प्रिंटिंग उस पर डाइंग उस पर प्रिंटिंग प्रिंटिंग के बाद एमराडरी एमराडर के बाद वैल्लियो एडिशन के लिए महलाई जो काम करती हो काम इस बीच हि के कारीगरों का उनकी मिलक उनके कंपनी के मालिकों का प्रोफाइल ये सारों में एक दिन अपने आप में उसमें डुबोकर आपकी समस्या क्या है ये जानने का जो जनून होता है जानने का जो लगा होता है मुझे ऐसा लगता है कि राजनेतिक आदमी इस प्रकास से जुनन से काम नहीं कर सकता है बाशन करते चलो सभा करते चलो और आगे बोलते चलो ये राजनितिक का एक चेहरा हमने देखा है मकर आज राज राउल जी आप सभी के बीच में आज सुरत शेहर में सुबह से लेकर शाम तक आप सब लोगों के बीच में इस व्योसाइक की जो बुनिया जो चीज़े है वो समझना चाहते है उनका कॉलिफिकिशन क्या है एकोनामिक्स में कहां तक पड़े ये कभी वो खुद बताते नहीं और उनके साथ रहने वाले लोग भी कभी हमको समझाते नहीं राउल जी की शिक्षा किस वीशे में प्रापता है और जो शिक्षा एक अर ये कहने के लिए मैं बहुत छोटा अदमी हूँ मगर कोई जड़ तक जाकर बुनियाद तक जाकर ये अपनी सोच रखता है ये उस समस्या उपर प्रकाश डाला जाता है नेरेटिव जो कहानी जो भारत की है उस कहानी में आप लोगों का दुख दर ये जोड़ा जाता है त हम जब सत्ता में थे तो तब भी शायद बहुत सारी दिक्केते होगी मगर दिक्केत रहना ये लाज़मी है गहर लाज़मी क्या है कि बातचीत बंद करना डायलाग का बंद होना ये गहर लाज़मी है इसलिए आज के इस दोरे के माध्यम से एक कम्यूनिकेशन एक ने इसे भारत की अर्थिशास्तर खुलना शुरू हुआ कैसे खुलना शुरू हुआ तो लायसन राज़ को बंद करना और लायसन राज़ को बंद करके एक व्यवसाइक आम आदमी को धंदे के लिए व्यवसाइक के लिए स्पेस पैदा कादर देने का काम ये राहूल गां भी विवस्ताने समवाद के माध्यम से किया मगर जब अगले कदम डालने की जब बारी आई तब हरबडाट के साथ किस प्रकार से क्या-क्या डाला गया यह तो इस चर्चा के माध्यम से आप जानते भी होगे मगर इसमें आज के जो माहूल है उस माहूल की जो खामी है वो यह है कि कान बंद करके यदि कोई राजनितिक अदमी बैठता है और सुनवाई का कोई रास्ता नहीं है और सुनवाई के रास्ते के साथ साथ सुनकर यदि कोई गलत है तो उस गलत को सही करने की जिम्मेदारी है तो एक मुनोप एक बहुत बड़ा ब्लॉक यह अपने आप में पैदा हो जाता है और यह इतना बड़ा घना गती अवरोध के पैदा होता है तो उस गती अवरोध के कारण जो विकास है यहां अकर विकास शब्द को इस्तमाल करते हुए तोड़ा विकास बोलने के बाद अपने आप में रुकना पड़ रहा हूं क्यों पड़ रहा है पताने लंबा लंबे समय मैं मैं मैंने से घर कम और आपके बीच में सुभे से ढोकला फेपड़ा फेपड़ा तापड़ा और लोचे तक का जो सिलसला शुरू हो चुका इसके कारण लंबे से विकास बोलने को भी शब्द कत्राने लगे है वगर उसको साथ साथ और भी बहुत सारा मठेल है कि विकास के दर को कैसा है दर शाय जाए तो हम जूट बोलकर अपने आपको से जूट बोलकर किसी को फसाना नहीं चाहते और देश को भी ना फसाते वे ये देश हम सब का है सविरान ने वन मैन वन वोट वन वैल्यू देते हुए इस देश का मालिक ते इस देश के आम आदमी को किया था वो ध्यान में रखकर हम सब को चलना है मैं ज्यादा लंबी चोड़ी बात यहाँ आपके सामने नहीं करूंगा मगर एक गटना जो इतियास की जो गटना है और उस गटना हमारे देश में हर भारत के नागरिक का अस्तित्व क्या है उसका वजूद क्या है यह समझाती है इसलिए एक गटना एक कहानी आपको मैं सुरत गुजरात के ही जो महान सुपुत महात्मा गंदीजी के कहानी बताना चाहूंगा हम यमिले को इस देश का कही न कही बोलते कि आप यमिले बने के हमारी समस्या सुलजा के दो मंत्री बनने के बाद हम उनको मालिक भी बोलते हैं MP को भी बोलते हैं CM PM इन सब लोगों को हम बोलते हैं कि यह देश चलाने वाले लोग है आप मालिक लोग है ये हमारा मुहावरा है ये बोलने की सवलेत के हिसाप से हम बोलते हैं मगर बोलते बोलते पाच हजार सालों से एक राजनेटिक पैटर्न तरीका जो चलते आ रहा था वो कही न कही हमारे सर पर हवी है क्या ये सवाल भी आप सब की चिंतन के लिए यहाँ पर मैं मौझूद करना चाहता हूँ और कहानी जो है वो 1932 की है 1932 में राउंटेबल डिसकेशन के लिए गोलमेश परिशत के लिए महात्मा गांदी हम सब भारतियों के नुमाइन दे के नाते इंगलन में गए और में घयाने के बाद उन्होंने भारत की आज़ादी क्यों बिलना चाहिए भारत को आज़ादा आप करना चाहिए और भारत पर हम हमारा राज खुश चलाएंगे इस प्रकार से सवाल ऊठाते हुए इस मात्रु भुमी को स्वातंत्र करने के लिए और अंग्रेज़े को चले जाओ कहने के लिए हमारे सब की नुमाइंदे महात्मा गांदी गोल्मेश परिशत के लिए इंगलंड गये इंगलंड में राउंड टेबल पे डिसकेशन करने के लिए महात्मा गंदी बैठे उनके बगल में इंग्लंड के प्राइम मिनिस्टर विस्टन चर्चिल जी भी बैठे विस्टन चल्सी सूट बूट टाय में कोट में बैठे थे और महात्मा गंदी नंगे फकीर एक पंचा लगा कर वहाँ पर बैठे थे चर्चिल ने हस्ते हस्ते महात लाती मांग रहे हो आपका भारत जो देश है ये देश तो कभी अस्तित्व बिताई नहीं भूगोल और इतिहास कभी एक संग भारत का नक्षा यह आपके भूबाग पर आपके भूगोल पर आपकी भूमिती कभी यह कहती ने कि भारत एक देश था और हमने भी जो दुष है और तुक्ड़ में लिया है मैं अधरनी अश्व गेलोजी का यहाँ पर स्वागत करता हो और जो तुक्ड़ में जो देश लिया था वो एक देश होने सकता और यह कहते कहते हुए उन्होंने कहा कि ठीक है हम आपके देश सेरी चले जाए तो आपके देश का मालिक कुन हो हम हमारे देश का एक सविधान बनाएंगे और हमारे देश का माली हमारे देश का आम आदमी और नागरिक हमारे देश का मालिक रहेगा हम आजादी के पहले प्रजात है और आजादी के पश्चात हम नागरिक है और हम नागरिक वी देशन ऑफ इंडिया हमको सब को मिलकर इ तो आप भी एक देश के नागरिक हो और इस नागरिक का भी ये देश है और हम सब को मिलकर हमारे देश को आगे ले जाने का एक उत्तर राहित्व आज के इस सभा से हम जरूर ले इस प्रकार से मैं गुजारिश करता हूँ और राहुल जी हमारे बीच यहाँ आ चुके है इस कुछ जन प्रतिनियों के साथ मिलकर वो कुछ शनों में ही मंच पर आप सब लोगों से रुदे सवास तापित करने के लिए आ रहे हैं उनके चर्चा का मकसद हमारे देश के नागरिकों के इस देश की धरोर में इस विकास की प्रक्रिया में हम कैसे जोड सकते हैं और उनका भी उतना ही उत्तरदाइत वह है और उतना ही उनका योगदान है जितना किसी अन्याद में हो का है तो आपकी जो बहुत बड़ा एक रोजगार देने की जो आपकी एक उत्तरदाइत वो करते हुए एक देश को एक रोजगार निर्मिती के साथ इस देश को चलाने में आपक को appreciate करते हुए उस भूमीता का को स्विकारते हुए उस भूमीका का अभिनंदन करते हुए आपके बीच में वो आपके साथ उर्देश सवाद यहाँ पर करने वाले हैं मैं राहुल जी का यहाँ पर स्वागत करता हूँ और मेरे सहयोगी परेज धनानी जी को मैं विनंति करता हो कि वो आये और इस मंच से अगली कारवाई शुरू करे परेज धनानी जी कि अधनिवाज कि पूरे पूरे देश का नित्रुत्व करने वाला कि मेरा सुरत सहर और सुरत सहर में आज नोडबंदी की वर्सी पर हमारी नोडबंदी और GST से खड़ी हुई समश्याओं के लिए परामर्श के मंज पर भारत का भविश्य सन्मानी राहूल गांदी जी हमारे बीच उपस थी थे पूरे सुरत की और से पूरे गुजरात की और से हम तह दिल से आपका यहाँ पर स्वागत करते हैं सर यह सुरत की पहचान कभी जरी उद्योग हुआ करता था यह सुरत की पहचान पूरे विश्व में जो हीरा है डाइमंड जे असी प्रतिशत बिजनेस गुजरात करता है और गुजरात में सुरत यह डाइमंड इंड्रिस्ट्रीज का हब है कपड़ा उद्योग भी सुरत के मेरे यहां बैठे हुए जो व्यापारी यह जो उद्योगपती है यहां से वो अपनी ब्रांड बनाएंगे तो पुरे हिंदुस्तान में वो ब्रांड चलती है और आज आवाज नहीं आ पा रही है क्या देश की सरहदों से उपर उठकर दुनिया के कहीं देशों में सूरत की आवाज पहुंचती है और आज हम हम सूरत में आपका हमारे पूरे सूरत की ओर से तह दिल से स्वागत करते हैं हम परामर्श कारिकरम की शुरुवात करें उनसे पहले पहले आमंत्रित करना चाहते है अखिल भारती कॉंग्रेस कमिटी चे राश्टरी सचीव राजस्तान के पूरवा मुख्य मंत्री आधनी अशोग ग्यहलोत साथ को कि वो हूआ और हमें मार्व दर्शीट करें आधनी ग्यहलों साथ हमारे अकिलवार्थे कॉंगेश कमेटी को पाजेक्स वामारे पडियन नेता अधरने राउल गांदी जी हमारे पडियर कॉंगेश कमेटी के वर्किंग प्रेजडेंट परिज धनानी जी तुसाइच चोधरी जी हर्जबर्दन जी हिमत पडियल जी तुगड़या जी हर्श्मुख भाई अध्यमा उपर ते हमारे आगेवानों अधितिगर्ण भाई और भेनों नोजवान साथियों मुझे बहुत प्रसंद है का आज शुरत के अंदर रावल जी सुबे से ही गुम रहे हैं गलियों में भी म सुबर होगे हैं यहां की समश्याओं से जिस्ते यहां के लोग जूंज रहे हैं बुमी कम नहीं जाना चाहूंगा चाहिए जी एस्टी की बात चाहिए नोड़बंदी की बात हो पर महुल पूरा अलग मन गया सुरत का जब से यह फैसल होगे तब से ही और दिपावली को इ जिसे सहर के अंदर जहां आप लोग अत्ती उस्टा में दिपावली मनाते हैं जिसकी चर्चा पूरे दिश में होती है वो शुरत सहर अगर दिपावली को इस रूप में नहीं मना है तो लगता कोई कोई परेशान है आविश्यक है प्राज आपके विच में राहुल गांध जैसे रक्तित्व के जानें बैठे में हैं जिनका सोच, जिनका काम करने तरीका जिस रूप में वो सूरते हैं अपने इस हमस्यों के वारे में पूरे मुल्क में जिस पर दौरे कर रहे हैं समर्पित किये हुए अपने आपको जन समश्यों के लिए देश के लिए मैं समझता हूं कि वो अमारे बीच में आये हैं और लगातार पूरे गुजरात के दौरे कर रहे हैं सौराश्ट पर गए देव भूमी से उन्होंने प्राजम की यात्रा जिसका नाम हमने दिया विजय यात्रा और चौराश के बाद में मद्य गुजराद फिर दक्षिन गुजराद और अब जर अगला पड़ाव इनका ग्यारा बारा तेरा तारीक को नौर्थ गुजराद में होगा जिस रुप में गुजराद जी रंता ने इनको आशिरवाद दिया है जिस रुप में गुजराद के लोगों ने इनके परती प्रेम और महबबत और विश्वास पकड़ किया है उसके लिए हम सब अभीभूत हैं और इसमाद के ऐसास जाओ जी को भी है तमाम कॉंगर नेता को भी है हम सब को है किस प्रिकाय गुर्जाद प्रगेजी रंता ने प्यार से महबबत से विश्वास से स्ने से इनका स्वागत किया है और मैं उमीद करता हूं कि आने वाले वक्त के अंदर को चुनाव आ रहे हैं और चुनाव के अंदर के मुद्दे उसलेंगे 22 साशनया पर भारती जंदा पार्टी कर रही है इस बार हमें लगता है कि जन्मानस का विश्वास जो है वो बदलाव करने का है हम चाहेंगे कि उस कॉंगर्स पार्टी को आप र्याद करें जिस पार्टी का एक सांदार त्याग का बरिदान का इत्यासरा है आज आदे के पहले का भी जब दूख जीलों में गए ते मात्मा गांदी यो जो आपके प्रदेश के ही सजा पटेल हो पंडित नहरू हो मौलाना अभू कलाम आज़ाद हो डॉक्टर मेड़कर हो बड़े बड़े निताओं उने उस पर कुरबाने दी थी बहुत कम फिड़न पार्टे हैं हमारे बीच में उस त्याग बरिदान के बाद मेरे प्रदेश आज़ाद हो तब भी कि रखा अखन रखा यह अवारे जयन में है कि कम बात नहीं है राजी जान प्रदामंति बनने वाले दूसरी बार वो सईद हो गए प्र आप दिखरें कि इस अदेक्ता में एकतावाले मुलक में हम बनुक सब और हम प्रेम से रहें भाई चारि से रहें इस यह हमारेनी सोच है इतली में चाहूंगा कि राहूल जी आपके बिच में अपनी बात कहें और आपकी बात सुनें मैं लम्मी बात ने कहताँ बाद इतना ही कहना चाहूंगा कि यह बदलाव का वक्त है एक टर्निंग पाइंट है गुजराद के चुनाओ ये चुनाओ में अगर आप फैंटला करेंगे कांगरे प्रक्स में तो केंदर की सरकार की मीम भी उडेगी ये क्या हो गया गुजराद में और यह क्या हो गया यह क्या हो गया गुजरात में कि भावना त्वर्बदने की काम करने के लिए गया कामकर साब कर दे। टरीका बदने के लिए मुझे लकीन है किछ बार आप लोग पीछे निरह रहंगे जो यहाए हैं मैं अपीर करेंगा, खालि आपको वोत नहीं देना है, आपके परिवार का ही वोत भाकी नहीं रहें, भलकि आपके मौले में, गली में, छितर में आप कौशिश करें, इस बार तो अजय करण जो चल रहा है, लोग भै भी थे हैं स्वयकार से, नेताउर से, मैं दाम नहीं लेन सबस्क्राइब थोपी जा रही है तो पीजाए है कि कहीं नहीं जा रही है कि इस लिए पार बदना लाओ लो यह बागा फिल दनीवाद करता है कि दन्यवाद सर आज हमारे प्रामर्श कारिक्रम में आधरनी राहूल गांधी जी शनमाननी गेहलोट साब हमारे प्रभारी हरस्वदन सकपाल जी हमारे एक्टिंग प्रसिडेंट भारत सरकार के पूर्व मंत्री और हमारे खूद के आधनी तुशार चोदरी जी इमत सिंग पतेल जी सुरत सहर कॉंग्रेस के अध्यक्ष अश्मुग भाय और कॉर्परेशन विपक्स के नेता तोगडिया जी आप सब परामर्श के मंच पर आप सब का स्वागत है आधनी गेलोत साब ने एक संदेश दिया सुरत बदलेगी हिंदुस्तान की सुरत हमें भी भरोसा है कि सुरत ने ठान लिया तो जरूर हिंदुस्तान की सुरत बदलेगी हम आपके भरोसे इस देश का भविश्य सनमानी राहूल गांदी जी को आमंतरित करना चाहेगे वो आज सुबह से सुरत की उन गलियों में हर इंडिस्ट्रीज को उन्होंने देखा उनको समझने की कोशिश है तो आज के दीन का आनुभव मैं आदनी राहूल जी को आमंतरित करता हूँ कि आप आए और हमें संबोधित करें जैसे नमस्कार अशोग एलोट जी कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सबनेता भाईयों और बहनों आप सब का यहां दिल से बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार लगाना चाहते हैं लगा दीजिया जाइए एक सेकंड लगेगा बन्यवाद तो आप सब का यहां आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत आज पूरा दिन मैंने सूरत में बिताया और शायद पहली बार मैंने थोड़ी गेराई से जो आपके शेहर में होता है उसको देखा देखने की ऑपरचुनिटी मिली तो इसके लिए मैं आपको सब को धन्यवाद करना चाहता हूँ हर वियक्ति के अलग-अलग रोल होते हैं पॉलिटिशन के भी अलग-अलग रोल होते हैं मैं कॉंग्रिस पार्टी का पॉलिटिशन हूँ कॉंग्रिस पार्टी में मेरा एक रोल है मगर चाहे हमारे कोई भी रोल हो हमारा सबसे बड़ा और पहला रोल हिंदुस्तानी citizen का होता है उसके बाद सब कुछ आता है तो मैं यहाँ मैं यहाँ जरूर Congress Party का नेता हूँ मगर मैं यहाँ Congress Party के नेता के रोल में नहीं बोलना चाहता हूँ मैं आज यहाँ हिंदुस्तान के सिटिजन के रोल से बोलना चाहता हूँ जब भी देश के सामने चुनौती आती है उसको पहचानने में थोड़ा समय लगता है इमीजिटली पता नहीं लगता है और आज सिरियसनस से पता नहीं लग रहा है मगर इस देश के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है चुनौती क्या है कि इस देश में करोड़ों लोग रहते है दुनियों में दो देश इस साइज के है एक हिंदुस्तान है और एक चाइना है और अगर 21 सदी में हमारा कॉंपटिशन किसी से है तो वो यूके से जपैन से स्पेन से जर्मनी से नहीं है हमारा कॉंपटिशन सीधा चाइना से होने वाला है और मैं एकनोमिक कॉंपटिशन की बात कर रहा हूँ सिंपल सी बात है चौबीस घंटे में चाइना पचास हजार युवाओं को रोजगार देता है सिंपल मेरा आकड़ा नहीं है उनकी सरकार का आकड़ा है आपके हाथ में टेलेफोन है उसके पीछे मेड इन चाइना लिखा है आपने शर्ट पहनी है उसके पीछे मेड इन चाइना लिखा है जो भी हम खरीदते हैं उसके पीछे Made in China लिखा होता है आज की सच्चाई है कि जहां चाइना दिन में 50,000 युवाओं को रोजगार देता है हमारा हिंदुस्तान दिन में 450 युवाओं को रोजगार देता है 24 घंटे में वो 50,000 युवाओं को देते हैं हम 450 को देते हैं मेरा आकड़ा नहीं है हिंदुस्तान की सरकार का आकड़ा है दूसरे तरीके से बोलता हूँ जो चाइना दो दिन में करता है उसे हमारा हिंदुस्तान एक साल में करता है फिर से जो चाइना दो दिन में करता है उसे हिंदुस्तान एक साल में करता है वो दो दिन में एक लाख युवाओं को रोजगार देते हैं हम एक साल में एक लाख युवाओं को रोजगार देते हैं आज मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि आज मैंने वो शक्ति देखी आपकी फैक्टरीज में आपके घरों में मैंने वो शक्ति देखी जो चाइना का मुकाबला कर सकती है चाइना का मुकाबला गुजरात के small and medium businesses कर सकते हैं चाइना का मुकाबला सूरत कर सकता है और हमें अपनी जो thinking है वो थोड़ी बदलनी है आजकल हमारी पूरी thinking है कि हिंदुस्तान 7%, 8%, 9% पे ग्रो कर रहा है मगर challenge रोजगार का है अगर हमने अपने युवाओं को रोजगार नहीं दिया और अगर हमने चाइना से compete नहीं किया तो आने वाले समय में हिंदुस्तान में जबरदस गुस्सा आने वाला है युवाओं को भविश्य नहीं दिखेगा युवाओं को future नहीं दिखेगा और देश को जबरदस्त नुकसान होने वाला है मैं यह आपको कॉंग्रेस पार्टी का नेता नहीं कहना हूँ मैं हिंदुस्तान का एक नागरिक आपसे यह कहना हूँ कि हिंदुस्तान को रोजगार पे फोकस करना है और हिंदुस्तान को चाइना का चैलेंज प्यार से घुस्से से नहीं प्यार से हिंदुस्तान को चाइना का चैलेंज एकसेप्ट करना है और उनको अगर वो पचास हजार युवाओं को रोजगार देते हैं तो हमें सप्तर हजार को देना है this is national challenge for India and मेरे दिमाग में आज मैंने उस challenge का central piece देखा है decentralized manufacturing जादू की manufacturing trust की manufacturing बरोसी की manufacturing और सच मुच में 21 सदी का manufacturing सिस्टम मैंने आज सूरत में देखा है यह आप कोगे यह कैसी बात कर दी यह तो traditional system है यह पुराना system है हाँ traditional system है हाँ पुराना system है मगर इस system में 21 सदी की manufacturing का potential है और मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ कि मेरे political career में मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं जो भी मदद हूँ चाहे हम सरकार में हो ना हो वो अलग बात है मैं जो भी मदद इस system की कर सकता हूँ चाहे वो सूरत का manufacturing system हो चाहे वो गुजरात का मैं पूरा दम लगा के system की मदद करना तो यह यह मेरे दो तीन शब्थे अब आप सवाल पूछना चाहते हैं जो आपके दिल में आप बताना चाहते हैं प्लीज खुल के बताईए थैंक यू अधनिवाद सर है हमारे बीच है टेक्स्टाइल निटिंग इंडिस्ट्रीज के शशिकांद भाई मश्रू वाला यहां पर उपस्ती थे उनके मन में कुछ सवाल है मैं आमंत्रित करता हूँ शशिकांद भाई को कि अधनि पाला जी नीट्टेफ अलसाना मैं 15 साल से बिच्नेश करता हूँ कि 15 साल से बिच्देश करता हूँ लेकिन दो साल से पडिस्टी ऐसा हो गया कि यान के वह में कप्रा भीक रहा है वो बैंक को डिखाने के लिए वर्किंग करना पड़ता है तो अभी आलत ऐसी हो गई जीना मुश्किल हो गया कप्रा इतना चाइना से आ रहा है तो अभी अम हम उसी बत्त अभी फैक्ट्र मेंने बंद कर दिया अभी काड़ी गर्लोग सब बेरोश्कार हो गया है अभी हम लोग को कैसे मेंटन करें करने का ओं टेंशन ना देया ही तो कि यह जो पारनी जी को बाट किया क्या मूलाएंगे आपको लेकिन आज तक कुला है का है क्यों कर दो कि एक इंड़ेत चोटी लिए करोड़ रुप्या की मतशनारी है जर्मनी में करा है जर्मनी में लिए और इसका कारण नोटबंदी जीए या चाइना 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 से पूरा बाउट कप्रा आ गया अभी खुला कर दिया हमारी जा डालो जितना डालने का इतना कप्रा एक तरकार एक तरीका है विज्टेस में इधर सब भुखे मर रहे है खुटारीकर हमारा अके पात में बैके रोटे हैं हमारा बीबी बच्टा कह क्या होएगा उन्रा भी पच्चा कह थूं पीशाची और आपको पषाटो अब हैरागों तेरा गग ऊथे सालाँ ansen थैंक्यू. हाँ क्या करने का इक। मूझरी जी को फॉन करते है लेकं कोई और इदेट भी नहीं है मोडी। जी मूझरी को भी फॉन लगाया वो भी कुछ सुना ही नहीं रेटा है ॸरु दनிवाद अगर अगर करने का हम लग अभी मेरे पास दंडा नहीं है अभी क्या मेरे को आत्मातिया करने का अभी क्या करने के लिए आओ लेकि इधर का तो सब लोग क्या मर रहे हैं तो उसको क्यों बुरा रहे हुआ वैसे वैसे आपको कश्ट हो रहा है तो मैं भी मोदी जी को फोन लगा सकता था मगर मेरा भी फोन डाउन कर देंगे अभी क्या करेगा अभी मेरे मेरे अभी का नौकरी तूंडू विद्धस नहीं है क्या करूं में अभी मेरे को अभी रसी पे ते लिटक जाओंगा भी नहीं ऐसे तो मत बोले और बुज़र्य आट्मी है हमको धंडा दीए मेरे को सब रोग है लेकिन दंदा करते करते हमारे सरी अच्छा रहता है यह कोई सब दिखा है वहाँ पर मोटी जी को लेकिन कोई आच तीन साल हो गया थेंक्यू चाजा थेंक्यू वेरी मच अधनी राहुल जी जो सवाल तो खेर नहीं था मगर जो जितना फोकुस जितना फोकुस सरकार टॉप दस पंदरा इंडस्ट्रिलिस की करती है उनको पानी उनको बिजली उनको बैंक अकाउंट उनको बैंक का पैसा जितनी मदद सरकार टॉप इंडस्ट्रिलिस को करती है अगर उससे पंदरा परसेंट भी आप लोगों को small and medium size business को कर दिया तो आप चमतकार करके दिखा सकते हैं सीधी से बात है आप हिंदुस्तान के 10-15 सबसे बड़े इंडास्टिल्स को देखिए स्मिती रानी जी हो नरेंद्र मोधी जी हो दो मिनट में उनका फोन उठा लेंगे उनसे बातचीत हो जाएगी आप जैसे लोग जो सचमुच में रोजगार दिलवाते हैं कितने लोगों को आप रोजगार दिलवाते थे पहले कितने असी तो आप लोग जो हिंदुस्तान का 50% रोजगार दिलवाते हो उन पे फोकस नहीं होता है और 10-15 लोगों पे होता है और मैं यहाँ एक और बात कहना चाहता हूँ मैंने बीजेपी की बात की वो तो एक्स्ट्रीम में जाते हैं मगर मैं यहाँ से यह भी कह सकता हूँ कि जिस प्रकार से कॉंग्रेस पार्टी ने आपकी मदद करनी चाहिए थी और आपके साथ खड़ा होना चाहिए था शायद हमने भी नहीं किया और और हमारा भी थोड़ा हमारा भी थोड़ा ध्यान जादा जादा जो बड़े उद्योग पतियों उन पे रहता था मैं आपको ये आश्वासन देना चाहता हूँ कि मेरी व्यू है कि अगर हम सबसे बड़े उद्योग पतियों को सपोर्ट करें तो जितना उनको करते हैं उतना स्मॉल और मीडियम को करना चाहिए एक आखरी बाद I don't promise मेरा promise नब मुझे अच्छा नहीं लगता है क्योंकि मेरी thinking में अगर मैंने कह दिया तो उसका कुछ बजन होना चाहिए अगर मैंने कह दिया कि मैं करूँगा तो promise की कोई जरूवत नहीं है मतलब promise promise का मतलब ये होता है कि मैंने कह दिया मगर मैं शायद ना करूँ तो मुझे फिर से promise करना पड़ रहा है I feel that if I am saying something then मुझ में इतनी credibility होनी चाहिए कि बिना promise कि आपको लगे कि भाईया इसने कह दिया तो होगा and मेरा record देख लीजिए मेरा record देख लीजिए चाहिए वो land acquisition हो बनरेगा हो जहां मैं अड़ गया वहाँ पे मैं पीछे हटता नहीं हूँ मेरी thinking में थोड़ी बदलाव आई है थोड़ा बदलाव आया है ये मैं आपको कवता देता हूँ thinking में बदलाव ये आया है कि thinking में बदलाव आया है कि हिंदुस्तान एक सिस्टम है जैसे सूरत एक सिस्टम है पहले मेरी thinking थी कि इस सिस्टम में मुझे जो कमजोर लोग हैं उनकी मदद करनी है अब मेरी thinking है कि सिस्टम जो चल रहा है उसमें balance लाने की और सब में जो वो जो सिस्टम है उसमें भाईचारा प्यार लाके उसको और तेजी से चलाना है तो उसमें जो भी उसमें काम कर रहे हैं चाहे वो छोटा बिजनसमैन हो चाहे वो मज़ूर हो उनको फिलिंग आनी चाहिए कि हम सब को यहां पर मतलब support मिल रही है तो यह मेरी thinking में थोड़ी इसको आप evolution कह दे या बदलाव कह दे बट मैं चाहता हूँ कि अगर सूरत में आप लोग काम कर रहे हैं तो आप सब को लगे कि सब की आवाज सुनाई दे रही है सुनाई जा रही है और सब को लगे कि सरकार जो है establishment जो है हमारी सब की बात सुन रही है और हम सब को एक प्रकार से मदद कर रही है यह फरक है जो मैं कहना चाहता था आखरी बात banking system को आप देखिए हिंदुस्तान में 50% jobs आप लोग देते हो ठीक है एक लाग 30,000 क्रोर रुपया 10-15 लोगों का माफ किया है पिछले साल सरकार ने तक्रीबन 6,000,000 क्रोर रुपया और माफ होने वाला है हिंदुस्तान के 10-15 सबसे बड़े उद्योग पतियों का मेरा आप से सिंपल सवाल है आपका कितना माफ हुआ तो तो आप मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि उनका माफ मत करो मैं कह रहा हूँ कि अगर उनका कर रहे हो अगर आप विजय मालिया के सामने रेड कापट डाल रहे हो आपका क्या नाम था तो शशीकान जी के सामने भी रेड कापट डाल दो अच्छा उधर वो क्रिमिनल है इधर ये क्रिमिनल भी नहीं है तो मेरा कहना है कि सब की बात सुनकर प्यार से तो ये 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 बात है बुलिए प्रश्चिक धनिवाद सर विवर एसोशेशन के रिप्रेजनु भाई पटेल हमारे बीच उपस्ती थे विश्नु भाई सब लोग कृपिया सांती बनाए रखे हमारे परामर्श सवाध कारिक्रम में बाते आगे बढ़ती रहेगी मानी विश्नु भाई पटेल सर पहले तो आपका धन्यवाद करना जाओंगा कि हम दो साल से उसकी मन की बात चुनके कान पक गए है और आप हमारे मन की बात चुनने आए हैं पहले तो एक साल पहले नोट बंदी कर दी हमारी जेव खाली कर दी हमारे लेबर की जेव खाली कर दी हमारी पूरी वीविंग इंडेश्टी जीरो हो गई उसके बात आट नो महिना हुआ जेश्टी ला दिया दुसरा फेक्चर कर दिया उसपे हमारी अठ्रा परसंट जो जेश्टी लाए उसमें हमारी डिमांड थी कि जो हमारा क्रेडिट है उसको हम रिफंड दे मगर उन्हेंने रिफंड तो दिया नहीं और खा गई दुसरा जो हमारा पुराना स्टॉक था उसमें करीबन 200-200 करोड हमारा पेंडिंग बोल रहा है उसका आज तक उसोंने कोई डिसीजन नहीं दिया है कि हमको रिफंड मिलेगा कि नहीं मिलेगा तिसरी बात हो है कि हम गुजरात से और इंदुर्स्तान से हैं मगर हमार पाकिस्तान से यसा व्यवार हो रहा है क्योंकि माहराज में 4.5 रुपया पर यूनिट रुपया बिजली है और गुजरात में 7 रुपया अच्सी प्यशा से लेके 8 रुपया है तो पहले तो हम गुजरात से है कि पाकिस्तान से है उनको बताना चाहते है चौथी आयमबात वह है कि सबसे जाधा multiple tax हमारी industries में है चाहे weaving industry हो, yarn industry हो, कोई भी industries हो वहात रोड tax लेते रोड नहीं देते पानी tax लेते, पानी नहीं देते और सबसे लास्टीज वो है कि यह हमारी इंडेस्टीज को खतम करने का ठेका लिया यह सामको लग रहा है यह वाइस आपने बताया कि चाइना से कपड़ा आ रहा है चाइना से कपड़ा इतना आ रहा है कि हमारा लोकल जो पॉडक्सन है उससे भी सस्ता हो रहा है सुरत की एक पहिचान हुए कि सुरत 60 रुपय में साड़ी देता है वो सुरत की ताका थे मगर इंडेस्टीज चले की तब देगा इंडेस्टीज नहीं चले की तो कुद नहीं दे पाएगा अगर कुशे के बाद दुसरा कोई भी इंडेस्टीज होगा तो इंडेस्टीज सबसे ज़्यादा रोजगारी देता है यूपी, बिहार, जारकांड, औरिशा, हर सेष्ट में और वो भी जो पड़े लिखे नहीं हो जिएस्टी में हुआ क्या जितने भी व्यपारी उतने पड़े लिखे तो है नहीं कुछ कम पड़े लिखे पड़े लिखे 10-15 परसंट होगे तो महिने में तीन बार फॉम बरो एक बार रिटन बरो हमारे बस की बात नहीं है हमने बोला था तीन महिने में करो मगर अभी तक कुछ हुआ नहीं दो बार हमारा डेली के संदिली जाके आया कुछ सुना नहीं गांतिन अगर तो समझो हपते में दो तीन बार गए मगर कुछ हुआ नहीं मगर जो वाइदे वाली सरकार है उससे हम धक गए हमको कुतना कुछ जो भी कमिटमेंट है उपकी होनी चाहिए तो इंडेस्टी चले कि बाकि इंडेस्टी टोटल लॉज हो जाएगे थैंक यू जो नोट बंदी थी नोट बंदी जो थी वो बिलकुल गलत डिसिजन था बिना सोचे समझे वो डिसिजन लिया गया बिना किसी से पूछे लिया गया और उससे आपको पहला जबर्दस जटका लगा डूसरा डिसिजन जो था जी एस्टी का conceptually वो खराब डिसिजन नहीं है ये आइडिया कि हिंदुस्तान में एक टैक्स होना चाहिए वो खराब आइडिया नहीं है मगर जो जी एस्टी बीजेपी लाई है वो actually जी एस्टी है ही नहीं वो अगर आप जाएं अगर आप जी एस्टी का मतलब इंटरनेट पे जाके जी एस्टी का मतलब देखें आपको मिलेगा कि जी एस्टी is one tax not five taxes तो ये जी एस्टी को ये समझे ही नहीं है इन्होंने पाँच टैक्सिस की जी एस्टी लगा दी है बहुत सारी complexity आपके उपर थोपती है उसके बाद हमने इनसे कहा था 18% से जादा tax ना हो जिसको आप exempt करना चाहते हो आप exempt करो मगर simple system होना चाहिए या 18% उसके एक और layer देना एक और layer देदो पर उससे जादा मत करो finally हमने इनसे कहा और मैंने स्वयम Congress President ने और मैंने स्वयम चितांबरम जी को अरुन जेटली जी के पास भेजा और clear message दिया कि please ये राजनेतिक मामला नहीं है ये आप गल्थी करने जा रहे है अगर आपने बिना test किये ये GST लागू कर दी देश को जबरदस नुकसान होने वाला है आप इसको फाइलट प्रोजेक्ट चलाएए तीन महीना टेस्ट कीजिए आपको वेबसाइट टेस्ट करने सिस्टम टेस्ट करना उसको करिए बिना टेस्ट किये प्लीज आप ये काम मत कीजिए बहुत नुकसान हो जाएगा उनका जबाब था नहीं भईया हम बारा बज़े रात को कर रहे है आपने जो कहना था कह दिया मोधी जी ने डिसाइड कर दिया है बारा बज़े होगा काम इसके कारण इसके कारण जबर्दस चोट लगी है देखिये हिंदुस्तान बहुत बड़ा देश है दस साल मनमोहन जी के साथ मैंने काम किया है देखा है इसमें इस देश में आप छोटा सी भी काम करना चाते हैं न उसको टेस्ट करके समझ के दियान से करना पड़ता है जी एस्टी नरेंदर मोधी जी ने सोचा कि जी एस्टी का मतलब बारा बजे रात को पार्लमंट में जी एस्टी पास हो गई तो जी एस्टी हो गई नहीं जी एस्टी इस प्रोसेस जी एस्टी इस इस नेगोसियेशन जी एस्टी इस एवलूशन तो उसको आपने आस्ते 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 negotiate करके बात करके develop करना चाहिए था वो नहीं किया इसलिए आपको जटका लगा है हमारी position बहुत clear है Congress Party की और मैं आपको यहां बताना चाहता हूँ हमारी पुरानी position थी one tax 18% cap और जिसको आपने उससे exempt करना है उसको exempt करो वो ही हमारी position है मगर जब Congress Party Government में आईगी हम GST को reassess करके, restructure करके आपको फिर से deliver करेंगे यह जो GST है यह जो GST है इससे Congress Party खुश नहीं है हमारी view है कि इससे देश को नुकसान हो रहा है और इसके structure को structure को बदलने की जरूरत है मतलब यह fine tuning जो कर रहे हैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं कह रहा हूँ कि इसके structure को बदलने की जरूरत है, नहीं तो जो economic recovery चाहिए हमें जो acceleration हमें चाहिए वो नहीं आने वाला है जो आपको लग रहा है पिछले दो साल से लग रहा है वो आपको लगता जाएगा जब तक इसमें हमने structural change नहीं किया Thank you sir बाई साब दो मिनीट नहीं अगर आप मोदी जी से पूछेंगे मोदी जी कहेंगे राहूल गांदी से मैंने बारा बजे बात मैंने आठ बजे रात को बात की थी आठ नोवंबर को नोट बंदी में भी वो शामिल थे तो मतलब reality यह है reality यह है मैं आपको बदाता हूँ आपको यह तो याद होगा आपको यह तो याद होगा कि नरेंद्र मोदी जी ने भाषन के बाद भाषन भाषन के बाद भाषन यह दिये थे कि Congress Party GST को रोक रही है यह तो आपको याद है मतलब non-stop चल रहा था कि भईया Congress Party विकास नहीं होड़ने दे रही है Congress Party GST को रोक रही है मैं आपको जीदा बताता हूँ हमने GST को रोका और हमने इसलिए रोका क्योंकि GST हमें उस फॉर्म में अच्छी नहीं लग रही थी और हमारा सरकार के साथ negotiation हो रहा था कि यह GST नहीं लगेगी आप one layer की GST लगाईए और 18% पे cap कीजिए Parliament में हमारे सब भाषन देख लीजिए मेरा भाषन देख लीजिए Public meeting में मेरे भाषन देख लीजिए एक बार नहीं अन्नेक बार मैंने बोला है तो अब मोदी जी को लगा है जब मोदी जी को लगा है कि गल्ती हो गई तो फिर मोदी जी कह रहे है भईया इसमें Congress Party भी थी देखिए देखिए आदमी को चाहिए वो कोई भी हो मैं हूँ कोई भी हो आदमी को अपनी गल्ती एकसेप्ट कर लीनी चाहिए ठीक है नोट बंधी गल्ती थी आप देखिए आज BJP Anti Black Money Day celebrate कर रहा है ठीक है आप मुझे बता दो आप में से किसी के bank account में नरेंद्र मोदी जी ने पैसा डाला कोई है यहाँ पे आप मुझे बताओ उनका कहना था कि लाको करोड रुपे वापिस नहीं आएंगे सबका सब पैसा वापिस आ गया एक्चली नोट बंधी क्या थी नोट बंधी हिंदुस्तान के सब चोरों के काले धन को सफेद करने की स्ट्राटीजी थी तो जब व्यक्ति गल्ती करता है उसमें इतनी सेल्फ कॉन्फिदेंस तो होनी चाहिए कि जिन लोगों ने उन पे भरोसा किया उनको कह दे हाँ मैंने गल्ती की है और मनेंद्र मोधी जी को सीधा कह देना चाहिए कि मैंने नोट बंधी में गल्ती की और GST की इंप्लिमेंटेशन ने मैंने गल्ती की मगर ये नरेंद्र मोधी जी का तरीका नहीं है नरेंद्र मोधी जो ब्लेम अपने चाती पे लेना चाहिए वो नहीं ले रहे हैं यह reality है अब अब अंत में देश जानता है नोट बंदी किसने की गल्थ GST किसने की अब मैं समझ सकता हूँ कि जब Congress Party सरकार में है तो आप हमें ब्लेम कर सकते हो जब मनमोहन सिंग जी सरकार में मोधी जी कह सकते हैं भाईया Congress Party ने में गलती की मगर जब आप सरकार में हो तब तो आप Congress Party को ब्लेम नहीं कर सकते हो दनिवाद सर दक्षीन गुजरात चेंबर ओप Congress के रिप्रेजेंटेटी और डायमन इंडिस्ट्री से जुड़े हुए सनमानी प्रवीन भाई नानावटी को मैं आमतरित करता हूँ कि वो अपने मन की बात इस परामर्ष के मंज़ पर कहें सबसे पहले तो राहूल जी और आपकी टीम को डायमन सिटी में आपका स्वागत करता हूँ आप जानते हैं इस तरह से सुरत एक एसा डायमन का कारोबार वाली सीटी है जो पूरे वर्ल में सबसे इंपोर्टन सिटी है इस सिटी से द्वारा एक लाग पचास जार करोर का सालाना एक्सपोर्ट होता है और इस इंडर्सिस को गुजराद के जो करीब 6 करोर का पॉपुलेशन है इसमें डायरेक इंडायरेक एक करोर लोग इसके जुड़े हुए है अभी इस इंडर्सिस की जो में प्रोब्लेम जो है उसकी में में बात करू तो एस इंडर्सिस एकका मैं बताना चाहता हूं कि इस इंडर्सिस इतनी बढ़िया इंडर्सिस दे पूरे व्ल के अंदर जिसकी मॉन परिक विजरात में है काफी और कंटीज जैसे आपने बताया कsehen यह ओर इन्टर्टेज जे जो इस यसे कंपेटिशन करके, इस यौन जैप करना चाहते हैं। मगर हमारे इन्ड़िट्टिरिस सब मिलके इस तरह से हमें काम किया है, इस इंड़िस गुजरात में ही डैवल Yporade होए। इस इंडेस्टिस में जब घिएश्टि लगा तो जिस तरह से अभी गवर्मेंट के ही फिगर्स बता है कि उसमें एक्सपोर्ट में कम आई आपने बताया कि जीएश्टिस लगना चीक है हम भी मानते हैं कि सरकार को टेक्स नी मिलेगा तो इंडेस्टिस अगर इंडेस्टिस यहां से एक्सपोर्ट से होता है वहां से होता है अभी हमारा में जो फॉल्डेम सबसे इंपोर्टरिन प्रॉब्लम यहूद की अपनी इस यहाँ पर से हमाई भूसारी हमारी कमपनी वहमबे में उस्वेज़ एक्सपोर्ट करता है तो इसमें भी टेक्स जिएशी लगता है और उस्वें काफी पैसा हमारा प्रॉप हो जाता है तो सबसे इंपोर्टन वह बाद यह है कि इसको आपके थ्रोर कि इस और श जरूरत को कि यहां माइगरेशन ज्याज़ा होता है काफी जो हमारे रत्मकलाकार भाई हो है वो कभी-कभी और जगा सीटी में भी छीप्त होते हैं तो इसके बारे भी सोचना चाहिए और सबसे इंपोर्टन बात यह है जो हमारे सब टेश्टेडों और डाइमनिर्स की सभी लोग चाहते है कि सुरत में एपोर्ट को शुरू हो चुका है अगर शुरत का बिजनेश बढ़ रहा है डाइमन इसका भी एक्सपोर्ट बढ़ रहा है तो मैं समानताओं को सुरत को इंटरनेशन एपोर्ट के लिए फार्मेशन मिली टायों जल जिल दूरा तो यह अभी अ कि प्रदान मंत्री जी विदेश में घुमते है तो इंटरनेशनल एपोर्ट सुरत में होना चाहिए पूछ रहे भई या बताईए सर नोडबंदी और जी एश्टी से प्रताडित एग्री इक्विपमेंट इंडिस्ट्री और फर्टिलाइजर इंडिस्ट्री से जुड़े हुए रक्षीन गुजराथ चेंबर ओप कोमर्स के पुर्व प्रमुग रोहिद भाई मेहता को में आमंत्रित करता हूँ की वो अपने दिल की बात परामर्स के मंज पर का है नमस्कार नमस्कार सर राउल जी ये सुरत की बात करें तो इट इस बेजिक अरिया बैनिफेक्टरिंग हब टेक्स्ताइलज का, डाइमेंड्स का, इंजिनियरिंग एक्विपमेंट्स का, कैमिकल्स का लेकिन दक्षीन गुजरत की अगर बात करें तो इट इस अगरिकल्चर हब एगरिकल्चर का बहुत बड़ा बेज है यहां पे बहुत सारे फार्मर्स यहां पे फार्मिंग कम्यूनिटी है और बहुत सारा अग्रिकल्चर प्रोड्यूस हो रहा है तो मैं अपनी बात सिर्फ उन तक सिमित रखूंगा और I will confine myself only to talking about GST Basically, I am into manufacturing of bio-fertilizers, they are organic farm inputs and pesticides वगरे हम लग मैनिफेक्चर करते है पहले fertilizers में कोई tax हम नहीं भरते थे GST के आने के बाद fertilizers पे 5% GST आ गया है Pesticides, drip equipments, farm equipments को मिला के between 18 to 28% GST लग रहा है अब problem यह है कि GST तो fine, I mean ऐसी नहीं बात कि हम लोग उसको oppose करते है या तो फिर हम tax reforms नहीं चाहते As evolved, as business people, as responsible people, सब लोग यह चाहते है कि tax reforms आए लेकिन मैं एक educated person हूँ, मैं 30 साल से business कर रहा हूँ, मैं Chamber of Commerce और Diamond Association का ex-president हूँ But still, I am totally confused कि यह GST जो है, वो है क्या क्योंकि problem यह है problem यह है कि every other day एक नया notification आता है अभी हम इक कहीं एक चीज को समझ के बैठे है वहाँ आम यह पता चलता है कि भया यह तो उसको बदल गया है कुछ नई बात आ गई है तो वो नई बात आती है तो उसको समझने में समझ जाता है अब हम ये सब चीज में अपना ध्यान दे या बिजनेस में ध्यान दे This is the biggest question that we are facing As entrepreneurs, हम यह मानते है कि जितने कम reforms, जितने कम technicalities हो जितने कम confusions हो उतना entrepreneur के लिए बात सरल रहती है अभी यह farm equipments की भी मैंने बात की वो भी up to 28% तक है यह सब चीज यह है अल्टिमेटली यह फार्मर के उपर बर्डन है और मैं मानता हूँ के फार्मर फार्मिंग आजकल इतना लिकरेटिव बिजनस नहीं है जो हम लोग अभी निगलेक कर रहे हैं मैं सिर्फ GST की अगर बात करूँ तो यह एक्स्ट्रा जो कॉस्ट आ रहा है फार्मिंग कमुनिटी और कमुनिटी पे और फार्मर पे वो टोटली गैर व्याज भी है मेरे इसाब से वी बिलीव डेट टोटल जितने भी फार्म इंपुट्स है वो सभी जीरो परसंट जी एस्ट में होने चाहिए क्योंकि अल्टिमेटली इसकी कैस्केडिंग इफेक्ट आप देखे तो हर जग़ पे है फार्मिंग में से जो भी अगर मेंगा उटपुट निगलेगा वो सामन्य एक व्यक्ति जो घर वपरस के लिए जो घर बे लिके जाते हैं उनको भी उसकी इफेक्ट आ जाती है तो जी एस्ट का इफेक्ट जो है वो कैस्केडिंग इफेक्ट होने के कारण ये मेरे खाल से जाएगा एक एक इंपोर्टन बात मेरी है कि फार्मर्स को हम लोग तो एंकरेज करना चाहिए कि तर दे एड़ाप्ट एडवांस टेक्निक्स याने उट्रिप इरिगेशन का इस्तेमाल करें युद्ध इसका उप्यूक जादा जाधा करें एंड एक्विपमेंट उस का उप्यूक जाधा जाधा जाएं या पर है वैसे फार्मिंग में भी टेकनोलोजी फॉन्ड का उप्यूक होना चाहिए ऐसा हम लोग मानते हैं अपने आपने जो कैस्केडिंग एफेक्ट की इस मेरा एक पॉइंट है जो आप कहने बिलकुल सही है farm equipment का मगर मेरा एक पॉइंट है कि सबसे जादा cascading effect petrol और diesel से होता है and पूरी के पूरी price आम आदमी लेता है तो Congress Party की ये भी view है कि petrol and diesel should be inside GST that is also thank you sir हमारे बीच उपस थी थे embroidery association के अध्यक्ष रजनी भाई लिंबाश्या और सांती भाई मिरोल्या हम रजनी भाई को आमतरित करते हैं कि वो अपने दिल की बात इस परामर्ष के मंज़ पर कहें रजनी भाई भाई लाश्ट रो में जल्दी से तीन राहूल जी नमस्ते नमस्कार राहूल जी जो हमारा जो embroidery में जो मज़ूरी काम चलता है इसके अंदर जीस्ट बिलकुल होना नहीं चाहिए मज़ूरी का हमारा काम है क्योंको हमारा जो मज़ूरी करके हम मज़ूर लोगों को हमको वो मज़ूरी चुकाना पड़ता है हमारा प्रशन बस इतना ही था और सांतिल और सांतिल आलकों में देता हूं मतलब आपकी स्टेट्मेंट है मैं क्लियर करता हूं हमारा जो काम है manufacture का काम नहीं है हम मार्केट से माल लाते है उसमें जॉब बर करते है जॉब बर करके वापस बेचते है हमारा काम मजदूरी का काम हुआ मजदूरी मजदूरी पे कहीं जियेश्टी होना ही नहीं चाहिए आज मैंने आपकी रोतीन फैक्ट्रिया देखी मैंने वो आपका जो सिस्टम है प्रोसेस है उसको देखा मतलब उसमें आपका कपड़ा भी नहीं होता है आप बस उसपर काम करके मतलब दे देते हैं हमारा उसमें आपका आपका सिरस्फ घर लगता हैं केवल लेबर का और हमारा जो डुल जो जो लाइट बिल वगरे जो कुछ भी आता है वही कमर मरूरिज ul नि इन 아ि करता हूं पाकेजिंग इंडेश्ट रीज से जुड़े हुए राजेश भाई निगानिया जी को राजेश भाई निगानिया जी को कि वो अपने दिल की बात इस परामर्ष के मंज़ पर कहें जहिन राहूल जी नमस्का जहिन हम टीपी वुवन सैक और फैबरिक बनाते हैं हमारी समस्या बड़ी ही अजीब है मारे रोव मतेयर पर हैं और फिनिश पर भी अठाहरा है पर पीच का जो इंटरमीडियेट प्रोदक्ट है उस पर ट्वेंटी एट परसंट जी एश्टी है और ये जो इंटरमीडिय प्रोदक्ट है देश के गरीब फार्मर्स यूजज़ करते हैं और हम इस देश के फाइनस मिनिस्टर्स, सारे ओफिसर्स से मिल मिल के ठक गए हमारे समश्या का कोई समादान नहीं हो रहा है प्रॉब्लम यह है कि हमारी कोई वोट बैंक नहीं है यहां सूरत में करीब 32 यूनिट है, 10,000 लोग काम करते हैं पूरा इंडिया में करीब 600 यूनिट है और कम से कम एक मिलियन लोग काम कर रहे हैं इस पर गवर्मेंट को हमारा क्लासिफिकेशन रॉंग है और हमारे बार बार वहां पर जाके उनको हर तरह से सम्झाने पर भी उसमझ नहीं पा रहे हम आपको कोई कंप्लेंट को कर नहीं सकते हैं क्योंकि हमने गला सरकार चूली है कि कंप्लेंट कर सकते हैं गलती हो जाती है हम आपसको आपको एक सजेशन दे रहे हैं आप हमारे मैंटर को खाली टूइट कर दीजिए सरकार जाग जाएगी क्या क्या मैंटर है बताईए इग्जाक्टली नाम बता दीजिए मैडम बाउना जी के पास सब में अमने दिया है ठीक है डीटेल में आपका टूइटी बहुत है और एक सजेशन है इस बार जो गवर्मेंट है ना अगर नहीं बनती है तो आप लोगों के कारणी बनेगी आप लोग अपना घर ओर्डर में लाओ अपने इनफाइटिंग बंग करो और देश को बचाओ एक और बार आजादी के जरुवत है मगर इसमें इसमें एक बात मैं जोड़ना चाहता हूँ इसलिए मैंने गेलोट जी को यहाँ जेनरल सेक्टरी बेजा है और गेलोट जी ने कॉंग्रेस पार्टी को जो हमारी पहली डिसकॉशन्स बाहर होती थी उन्होंने थोड़ा उसको फाइन ट्यून कर दिया आपको लगतो रहा होगा कि कॉंग्रेस पार्टी इस बार लड़ रही है सर क्या है आपके पुर्वजों ने हमारे को आजादी दिलवाई थी वापिस आजादी के जरुवत है थांक्यू राजेश जी मैं आमंत्रित करता हूँ जरी हुद्योग से यहां रिप्रेजन्टेटिव चिंतन जरीवाला जी को कि वो अपने दिल की बात परामर्श के मंज़ पर कहे चिंतन जरीवाला है क्या मैं आमंत्रित करता हूँ रतनक अलाकार विकास मंडल के प्रतिनीदी जैशुक भाई गजेरा को कि वो हमारे रतनक अलाकारों की जो समश्या है इस परामर्श के मंज़ पर उनकी आवाज बने राहूल जी आपको नमस्कार गुजरात में आवकार है हमेरे रतनक अलाकार संग द्वारा है हमेरे रतनकालाकार का प्रष्ण बहुत जाजा है और कोई सुनने वाला नहीं है अगर सुनेंगे तो मेरे रतनकलाकार का विकास होगा है मेरा संस्ता का नम रतनकलाकार विकास संग रखा हुआ है मेरा रतनकलाकार का अभी तक अभी विकास नहीं हुआ है 2008 में जब मंदी आई तो अमेरे रतनकलाकार ने कितने आत्माहत्या की थी तो इस रतनक लायकर करके कोई भी गवर्निंट हो, रतनक लायकर करके शिंथा करनी साहिए, अगर जाजी बात मैरे को हिन्दी बहुत आति नहीं, तो मैरे अमेरे संथे के मालिक है उसके बात कराना साहत हूँ नहीं आप गुजराथी में करिये, नहीं नहीं तो उटके टू करने दीजिए। आप गुजराथी हिंदी इंडी इंगलीश विट बीए कर रह कर वार मी I can try also to understand but no no I would prefer to have in English okay okay you do in English okay see yeah I'm not gonna call a car sangney manly over check a professional tax yes I see housing loan mark the repeat mother abadi manly ochage currently current sir car only sir car gonna without some weighty image is career easy upon a provide nothing career or kata devani done at nothing how is okay the reason we are looking for is that we have around 25 lakhs people are working in diamond industry and they are constantly chasing all economical changes unemployment deficiencies benefits in terms of employment so these are the problems so now what Congress or an upcoming government can give us a promise or a proposal for that reforming thank you main main cheese Joe पहले मेरे बात चुनिये राहुल जी को मेरे जैसुख भाइ गुजराती में बोली जाओं आई बेटो जू पहला पहला आपने के गुजराती आइविल ट्रांस्टे यह थोड़क आश्वासन आपे यह अमारी अप्रेक्सिया से राहुल जी से जैसुख भाइ को का कहना है कि हमारे जो रतनकलाकार भाईयों का दूख दर्द है उनकी जो समस्या है इस सरकार ने पुराना जो रतनकलाकार कल्यान बोर्ड चलता था वो भी बंद कर दिया है तो अगर कॉंग्रिस की सरकार आती है तो जो पोलिसिंग वरकर से रतनकलाकार है आपकी सरकार कुछ मदद करें वो आस्वासन चाहते हैं आप हमसे गेलोट जी से सुलंकी जी से मिलकर स्पेसिफिकली जो आप चाहते हैं वो आप इनको दे दीजिए मगर और हम जो भी कर सकते हैं करने की कोशिश करेंगे मगर मैं आपको फिलोसोफी बता देता हूँ BJP के लोग और नरेंद्र मोदी जी आपसे अपनी मन की बात करते हैं हमारी सरकार आपकी मन की बात सुनेगी ये फरक है मैं आपको ये गैरंटी नहीं दे सकता हूँ कि सेंट परसेंट आपका काम होगा मैं आपको ये गैरंटी दे सकता हूँ कि हम आपकी बात सुनेंगे और जो भी हम आपके लिए कर पाएंगे हम पूरा करके दिखाएंगे आपने आपकी आपने 22 साल के लिए BJP की सरकार देखी है कॉंग्रेस पार्टी का नेचर सुनने का है मैंने आपसे कहा कि मुझमें भी बदलाव आया कॉंग्रेस पार्टी का डिजाइन बोलने का डिजाइन नहीं है कॉंग्रेस पार्टी का डिजाइन सुनने का डिजाइन है बीजेपी का डिजाइन, सुनने का नहीं है, लाउड स्पीकर का डिजाइन है, तो वो आपको बहुत अच्छी तरीके से बोलेंगे, हम आपको इतनी इतना अच्छा भाशन नहीं दे पाएंगे, जैसा भाशन मोधी जी देते हैं, वैसा मैं साल लगेंगे अभी, मगर हम नहीं दे पाते हैं, मगर हम जो आप कहते हो, उसको हम गहराई से सोचते हैं, समझते हैं, और फिर उस पे कारवाई करते हैं, मैं यहां पे नरेंदर मोधी जी ने 22 साल काम किया है, सीम रहे हैं, कभी नरेंदर मोधी जी ने आपसे ऐसे बाचीत किये हैं, अब ऐसे करने बाचीत में, ऐसी बाचीत में समझ आती है, सुनना पड़ता है, क्रिटिसिसम भी हो जाता है, कोई क्रिटिसाइज भी कर देता है वो लेना पड़ता है तो ऐसे बातचीत में progress होती है समझ आती है नेता को भी समझ आता है कि भैया यह feeling है तो यह इस प्रकार के हम सरकार चलाना चाहते हैं कि आपको लगे कि हमारी सरकार है और जो हम कह रहे हैं उसमें सरकार में मतलब सुना जा रहा है यह यह फरक है यह में तो मैं आपको गैरंटी करके कह सकता हूँ कि Congress Party इस प्रकार से काम करेगी Thank you sir गुजराद Chamber of Commerce के पूर्व अध्यक्ष B.A. सगरवाल साब हमारे बीच उपस्ती थे थोड़ थोड़ एक प्रेशनर एक जोसे आप बाद में आजा ना गुजराद गवर्मेंट को हमने 10,000 अमेरे रटनकलाकारों ने पॉस्त कार्ड लिखा हुआ है कुछ भी हमेरे को पॉफस्टल टेस्ट के लिए कुछ जवाब नहीं मिला है यह मेरे मुदा आपको दिखेने के ले गया आप डिटेल में लिखके गयलोड जी को एक कॉपी और मुझे एक कॉपी दे दीजे प्लीज थैंक यू सब बीए सग्रवाल साब नमस्कार जी राउजय आपने बड़ा अच्छी बात कही कि सूरत के पास वो कैपेसिटी है कि वो चाइना को कॉंपीट कर सकती है चाइना में भी आज काफी ट्रेडिशने लूम्स है और उसी लूम्स पर वो माल बना कर हमारे से दस कुना निर्याद कर रहे हैं तो हमारे पास वो कैपेसिटी है पर उस कैपेसिटी को बढ़ावा देने के लिए हमें ठोस कदम उठाने पड़ेंगे जीएस्टी का एक सिद्धान्त हमने देखा कि वो हर स्टेज पर जीएस्टी को लागू कर दिया गया A से B को जाता है, B से C को जाता है, C से D को जाता है, तो हर स्टेज पर GST हो गया, वो शायद ठीक नहीं है, हमारी दो बड़ी इंडेस्ट्री, एक टेक्स्टाई और डाइमंड, दोनों इंडेस्ट्री में इतने सारे स्टेजिस हैं, यान आता है, तो वीवर बनाता है, फिर व अले अलग प्रोसेसिस हैं, अब हर प्रोसेस के अंदर GST का पालन करना हमारे लिए संभव ही रही है, और अगर यह करने जाएंगे, तो उसका जो कॉस्ट ऑफ कम्प्लाइंस है, वो इतना बढ़ जाता है कि उसको बरदास्त नहीं होता, दूसरा यह है, कि हमारे स्मॉल स्क इंडस्टी से तो उनका उतना प्रोफित भी नहीं होता, वो इतना ही रुपया कमाते हैं जिनकों जित से उनका घर चलता है, उसमें से वो एकाउंटन को, जी एस्टी का कॉम्प्लाइंस वगर के लिए पैसा नहीं निकाल पाएंगे, उसी तरह से डाइमन इंडस्टी जो ह हमरे बड़ी इंडस्टी वहां भी यह होता है, कि एक डाइमन की रफ होती है, वो किसी को 10 केरट बेजते हैं, किसी को 25 केरट बेजते हैं, वो अलग अलग हातों में से घूम घूम कर जाती है, और उसका 93% तो एक्सपोर्ट होता है, इसलिए अब हम चाहते हैं कि जी एस्ट जी एस्टी लगाना ठीक नहीं है, कहीं एक्सम्स देने भी पड़ेंगे, हो सकता है कि शरकार को यह भय हो कि इसमें 25% छूट जाए, हो सकता है, यह भी हो सकता है, तो उसमें कोई गलत बात नहीं है, अल्टिमेटली हमारी रेवर्निव के आती है, देखकर ही हमें जी अल्टिमेंटल गलती, जो प्रधान मंत्री जी के थिंकिंग में है, और वो नोट बंदी में भी दिखती है, वो जी एस्टी में भी दिखती है, सिंपल सी बात है, नोट बंदी को अगर आप देखें, मतलब जो लोग कैश में काम करते हैं, वो सब चोर नहीं हैं, अब पता नहीं कहां से इनके दिमाग में आ गया है, कि जो भी हिंदुस्तान में कैश में काम करता है, वो चोर है, बट पूरे के पूरे बिजनस हमारे, आपने खेती की बात की, स्मॉल बिजनसेज, छोटी दुकानी, यह सब कैश में चलती हैं, तो यह तो fundamental misunderstanding है, दूसरी बात, अगर आप बिजनस चलाना चाहते हो, तो, और वो मैंने आज सुरत में बहुत अच्छी तरह देखा, आपको trust की जरुरुत है, बरोसे की जरुरुत है, और उनके thinking, वो trust नहीं करते हैं, उनके thinking है कि, policing होनी चाहिए, कि, कोई नो कोई बदमाशी कर रहा है, उसको जा गे पकड़ो, पर पूरा हिंदुस्तान बदमाची नहीं कर रहा है एक परसेंट, दो परसेंट, चार परसेंट लोग बदमाची कर रहे हैं उनको जा के पकड़ो जेल में डालो मगर पूरे हंदुस्तान को तो मत पकड़ो पूरे हंदुस्तान को तो लाइन में मत डालो तो यह basic flow है, हम अधार लाए हमारा अधार का system लोगों को मदद करने का system था, monitoring का system नहीं था, आज bank account को अधार में डालो, cell phone number को अधार में डालो, सब चीज़ को अधार में डालो मतलम, इस देश को monitoring की कोई जरूत नहीं है, इस देश को enablement की जरुवत है मदद की जरुवत है support की जरुवत है तो चाहे आप मन्रेगा करो चाहे आप आधार करो चाहे आप GST करो जो भी आप करो philosophy होनी चाहिए कि हम देश को support करने की कोशिश कर रहे हैं हम देश को मदद करने के कोशिश करने, हम देश को बढ़ाने के कोशिश करने यह सोचना कि भाई यह पूरा देश, मतलब हर छोटा बिसनस मेन, हर किसां चोर है, और मैं मतलब इनको ठीक करूँगा ये इससे किसे का फाइदा नहीं हो रहा है और ये ये थिंकिंग प्राइम मिनिस्टर मोधी जी के की थिंकिंग है ये इससे कावी प्रॉब्लम हो रहा है थेंकियू सर हमारे स्टेट विवर एस्टोशेशन के अध्यक्ष सलीम बाई सेख हमारे बीच उपस्तिते आमतरित करता हूँ कि अपने अपने नमस्कार राहुल जी एक ही बात मैं आपसे कहना चाहता हूं और सवाल पूछना चाहता हूं कि पावर लूम्स एस्टोशेशन ज देश हमारा आजाद हुआ था उसके बाद उसको हैंड लूम कहते थे उसके बाद उसको मौडिफाई करके पावर लूम बनाया पावर लूम बनाने के बाद उसको जो एक्सपांशन मिलना चाहिए वो कभी नहीं मिला और हमारी सरकार ने जब आपकी सरकार थी 2003 में जब वा प्रजा को समझती है हमारे देश के नागरीकों को समझती है कि इनको ज्यादा जंजट में नहीं डालना हमारे पास और बहुत रास्ते हैं कि हम पैसा कमा सकते हैं और सरकार चला सकते हैं तो मेरी आपसे यही बिंती है और पहले सबसे पहले मैं ओडियन्स से कहना चाहता हूँ कि हम अगर कुछ करेंगे तब यह सरकार आएगी और तब ही हम कुछ कर पाएंगे तालिया बजा के इनको खुश करना नहीं है हमको वोट दे के इनको खुश करना है अगर यह आ जाते हैं नहीं हम यहीं चाहते हैं मैं कहना यह चाहता हूँ भाई सब ने लंबी बात किये मुझे थोड़ी बात करने तो एक ही लगुमती का आदमी हूँ मैं यह आपे और मैं ये चाहता हूँ मोधी जी जो कहना चाहे कह ले मगर राहूल जी वो ही कहेंगे जो करेंगे और वो करो जो करना है आपको मैंने आपका स्वभाव देखा साब आपने महिला जी से सेलफी करवाया इनका रब मैं ये चाहता हूँ कि जिस तरह हम इद में दिल से मिलते हैं और गले मिलते हैं मैं आपसे एक बार मिलना चाहता हूँ और गले मिलकर मैं आपसे मुबारक बात देना चाहता हूँ कि आप भरोसा रखिये हमारे उपर हम करके दिखाएंगे और ये रास्ता निकाल के दिखाएंगे इंचालों अब अगर ठैर जाएं मीटिंग कहतम हो जाएगी फिर महां आ जाईए धनिवाद बहुत कुछ सवाल हमारे सब के बीच में है सर आकरी सवाल विवर इंडिस्ट्री से जुड़े हुए मयूर भाई गोलवाला यहां पर उपस थी ते मयूर भाई मयूर भाई आखरी सवाल नमस्कार मैं जादा ताइम नहीं लूँगा सर मैं और आप अमडावाद में मिल चुके है हमारी पावर लूम्स इंडिस्ट्री है उसमें जॉब वर्क पे 5% लगाया है जॉब वर्क का हम अगर गुजराती में मिनिंग करेंगे तो उसको बोलेंगे मजूरी काम मतलब कि आदमी मजूरी करके पैसा कमाएगा थोड़ा बहुत फिर वो अपने परिवार का और फिर उसके बाद उसके वहाँ जो काम करते हैं उसके परिवार का घर का गुजरान चलाएगा तो मुझे यह नहीं समझ में आता है कि वर्ड इस सेलफिस मजूरी तो मजूरी के उपर टेक्स 5% GST वो मैं समझ में नहीं आ रहा है दूसरी बात हमारा GST Act है वो बेजिकली जो Act बना है Simless Flow of Credit पे बना है Credit का Flow होना चाहिए इसके कारण किसी भी इंडस्ट्रियालिस को टकलिप नहीं होगी जहाँ पे Input होगा और Output होगा तो जहाँ पे भी Inverted Duty Structure लगा है तो Simless Flow of Credit क्या है तो उसके हिसाब से उसको Refund मिलनी चाहिए तो एक Power Looms Industries ही है सी है कि उसको ये Injustice हो रहा है GST Act के हिसाब से उसको Treat नहीं किया जा रहा है उसको अलग से Treat किया जा रहा है वो हमको नहीं पटा चल रहा है दनिवाद मेरुआई आप सब का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने अपना कीमती समय दिया भाईया आप यहां के बात कर लीजे मुझे खतम होगा यहां के बात कर लीजे तो मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ और मैं आपको आखरी बात कहना चाहता हूँ कि जब अंग्रेज यहां थे गुजरात के दो बेटों ने महात्मा गांधी जी ने सरदार पटेल जी ने दुनिया के सूपर पावर को हिंदुस्तान से निकाला था और अगर कोई भी चाइना के साथ मुकाबला कर सकता है आप कह रहे हो कि चाइना के कपड़े से आपको नुकसान हो रहा है अगर कोई भी चायना से कर सकता है तो आप लोग कर सकते हो, सूरत कर सकता है, गुज़रात कर सकता है और हम आपकी इस काम में हम आपकी पूरी मदद करना चाहते हैं कि एक ऐसा दिन आए, जब यह सेलफी ले रहे हैं, इसके पीछे देखें Made in Surat, Made in Gujarat, Made in India Thank you राष्ट्री अउपाध्याक साधने स्री रावल गांधी जी, गेलोट सायब, सबकल जी, परेशबय दनानी, हिम्मत्सबय पटैल अमारा सेर कोंग्रेस प्रमुक्ष्रियाने विरोत्पक्षना नेता स्रीनो पन आ समाध माटे अबर मानुच्वने विशेश आबार आप सवनो कि आप अपना दंदा माथी, आपना काम भस्त के सिद्यूल माथी पन समय काडिने आ सवाध मा भाग लेवा माटे अमारी वच्चे अमरा माम्त्रन ने माना आपी नाव्या ये बदल आप सवनो खूब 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 रदै प्रोग आबार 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 दनिवाद अवे बदाज पोत्पोतानी जग्याए उबारै एक साथे राष्ट्रगान गाई अने आपड़े आ कारिकरमने समापन तरप आगल लेजेशू राष्ट्रगान शुरू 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 झाल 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 झाल